पंजाब कैबिनिट मिनिस्टर गुर्मीद सिंघ मीत हेर आज पठानकोड के शापूर कंटी में बन रहे बेराज प्रोजेक्ट का दोगा करने पहुंचे मीडिया से रूबरू होते हुए मंतरी मीधियर ने बताया कि बेराज प्रोजेक्ट का काम पूरा होने के बाद पंजाब को 206 मेगावाट बिजली मिलेगी और वही 5000 एकड़ भूमी को सिंचाई के लिए पानी भी मिलेगा वहीं इसके साथ ही उन्ने बताया कि जिला प्रशासन के साथ उनकी माइनिंग को मुद्य को लेकर आज एक एहम मिटिंग है जिसमें एहम फैसले लिए जाएंगे क्योंकि बड़े लंबे समय तो इदा जिड़ा काम है वह चल रहे है यह सानू बड़ी खोशी है कि पगवांतमान जिड़ी सरकार हो दी अगवाइच बड़ी जल्दी जिड़ा है प्रजेक्ट जिड़ा फूरा होन जा रहे है यह दा जिथे 206 मेगाबार्ट विजली जिड़ी पंजाबिया नो जिड़ी है मिलूगी उदे नाल नाल इरिकेशन दा वी तकरीबन पांच यार एकड़ लेंड जिड़ी लेंड जिड़ा पानी एदा वह वर्त जाओगा तो प्रजेक्ट जड़ा लंबे समय पेंड़ शी मिल्जा रहे है वह दा जैजा लैंड दिया जा से सार्डेश सारे आफपसर सारे सावाने सारे साश्वार मोचिया दूजा क्योंके पथान कोट Mining दे बड़ा इस बाड़ा एरिया तो दूसरी जड़ी मीटिंग हूँ सब जड़े ऑपिसर साहब आने, DC साहब, SSP साहब, सारना जड़ी कथी मीटिंग जड़ी आउ पठान कोड़ी के हुनिया, ओधा जड़ा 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 कोके होने थे, जड़े आउनार समय चेकर प्योटलाम जड़ियां कलियां पब्लिक माइच चाजियां सी, उन जड़ियां क जड़े ने केमर्षिल केडियां माइच वाइच जड़ी आउना जड़ी टेंटर ने हो चुक गया, सो सारे कासे वारे जड़ा जड़ा मीटिंग जड़ी आउ रखी है, ऑज शलारिया जड़ेखा प्ठान कोड़ डिमेमर बनो, आने बाले 5 साल तक, तड़ वाइड मेडिक कोलेज एंड हॉस्पीटल पठान को त्वादा फ्री अलाज करेगा कोई एक रपारी लगेगा लाज हार दा होए किड्री दा होए कोई बड़ी बैमारी होए सारा फ्री होएगा